नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। जानकारी देना चाहेंगे rajasthan चुनाव को लेकर sachin pilot काफ़ी सक्रिय हैं, लेकिन कांग्रेस के आला कमान शायद इस बार चुनाव में इतनी दिलचस्पी नहीं जता रहे। और देखा जाए कांग्रेस के अभी हाल ही में नए आला कमान बने मल्लिकार्जुन खड़गे के फैसलों पर कई सवाल खड़े हो रहे हैं। rajasthan चुनाव सर पर है, मध्य प्रदेश में इस बात का ऐलान हो चुका है कि कमलनाथ ही कहीं ना कहीं CM फेस होंगे। ये बात दिग्विजय सिंह ने भी कबूल कर ली है, ये बात समर्थकों ने भी कबूल कर ली। यानी कांग्रेस पार्टी में इस बार कोई क्लैश नहीं है मध्य प्रदेश में, वहाँ एक ही नाम है कमलनाथ। लेकिन rajasthan की सत्ता आखिर क्यों इतनी बिखरी बिखरी नजर आ रही है? rajasthan की सत्ता में आधे समर्थक गहलोत की तरफ, आधे पायलट की तरफ और बचे कुचे यहाँ पर कहीं ना कहीं बड़े बड़े नेताओं के पीछे जाते नजर आ रहे हैं कि इन्हें CM बनाओ, उन्हें CM बनाओ। लेकिन ये समर्थक तब तक आवाज़ उठाते नजर आएंगे जब तक आला कमान कोई बात साफ ना कर देंगे। अब sachin pilot की बात पर आते हैं कि उस खास संदेश पर जो पायलट मल्लिकार्जुन खड़गे को भेजते नजर आए। दरअसल वो संदेश यहाँ पर कुछ इस तरीके का है कि अगर आला कमान परिवर्तन करना चाहता है और परिवर्तन चाहता है तो उनको पहले पार्टी के अंदर ही परिवर्तन करना होगा। जैसा कि अभी हमने देखा कि एआईसीसी की बड़ी बैठक हुई, बैठक के दौरान कुछ पद बांटे गए, बहुत सारे मंत्रियों को जगह मिली जो rajasthan से नेताओं को जगह मिली। और rajasthan की सत्ता से उन नेताओं को जगह मिलने के बाद यहाँ पर तमाम बातें साफ होती नजर आईं। लेकिन जिन मंत्रियों जिन नेताओं को जगह नहीं मिली, इस बात से पता चलता है कि कहीं ना कहीं उससे आलाकमान नाराज हैं। तो यही नाराजगी जतानी होगी, दिखानी होगी, तभी जनता मानती नजर आएगी कि इन नेताओं के खिलाफ एक्शन होना जरूरी है, जो पायलट ने ये बात रखी थी। अब पायलट का संदेश ये भी नजर आ रहा है कि पीएम मोदी काफ़ी तेज तर्रार तरीके से यहाँ पर प्रचार कर रहे हैं rajasthan का सियासी गढ़ जीतने के लिए, वहाँ पर डबल इंजन की सरकार लाने के लिए। तो आला कमान को यही याद दिलाना चाह रहे हैं कि इस साल चुनाव है, चुनाव के दरमियान हम सबको तैयारियां करनी होंगी। हमारी सरकार अभी है लेकिन सरकार आगे भी रहे उसके लिए अभी से ही हमें कुछ कठोर फैसले लेने होंगे और वो कठोर फैसले ऐसे होंगे कि जो ज़्यादा उम्र दराज नेता हो गए उनको हटाकर CM फेस किसी और को बनाया जाए या उन नेताओं को हटाकर युवाओं को मौका दिया जाए। क्योंकि अभी हाल ही में गुजरात चुनाव एक सौ छप्पन सीटें बीजेपी ने जीती, किस वजह से? उन्होंने बड़े युवा नेताओं को भरोसा जताते हुए यहाँ पर उनका आगे किया और साथ ही साथ वो भरोसे पर खरे उतरे। तो सीट ऐतिहासिक है, एक सौ छप्पन का आंकड़ा बहुत बड़ा आंकड़ा था ये। ठीक उसी तरीके से अगर rajasthan में सत्ता बचानी ही नहीं बल्कि अगर बहुमत ना आए वो भी सही है, अगर गठबंधन जितनी नौबत आ जाए, क्योंकि कांग्रेस या तो बहुत ज़्यादा सीटें निकाल लेती है या बिल्कुल ही नीचे गिर जाती है। हमने गुजरात चुनाव में देखा कि सत्रह सीटों पर सिमट गई थी, जो कि एक समय पर सतहत्तर सीटों पर स्टैंड कर रही थी। अगर गठबंधन की नौबत आती है तो कम से कम आपके पास लीड करने के लिए सीटें हों, जैसे हम महाराष्ट्र में देखते हैं। महाराष्ट्र में पेच कहाँ फंसा था? शिवसेना के पास पचपन, एनसीपी के पास तिरपन और कांग्रेस के पास चौवालीस थी। तो कांग्रेस तीसरे नंबर पर थी।
ना ही उनका मुख्यमंत्री बना, ना ही उनका उप मुख्यमंत्री बना, ना ही उनके नेताओं को गृह मंत्री के पद मिले, गृह मंत्रालय के पद मिलते नजर आए। तो वही बात rajasthan पर आती है। अगर आम आदमी पार्टी, ओवैसी की पार्टी या बहुजन समाज पार्टी अगर कुछ सीटें निकालती है तो कम से कम कांग्रेस के पास इतनी सीटें होनी चाहिए कि वो गठबंधन करे तो मुख्यमंत्री उनकी ही पार्टी का बने, पायलट बने, गहलोत बने, सीपी जोशी बने या कोई और बनता नजर आए, शायद उससे एतराज़ नहीं होगा पायलट को, क्योंकि पायलट का इतना नाम है कि अगर गहलोत भी रैली कर रहे होंगे तो पायलट के नाम की हुंकार लगेगी, हमारा CM कैसा हो, पायलट जैसा हो। तो असल मायने में जीत ये है, मुख्यमंत्री कुर्सी पर बैठे ना बैठे वो बात की बात है। अब केरल का दौरा हो या कर्नाटक का दौरा हो, पायलट को ही भेजा जा रहा है, तो वहां पर विश्वास जताया जा रहा है। तो पायलट का इशारा साफ है कि अगर आपको दोबारा सत्ता में आना है या सत्ता बचानी है या गठबंधन से भी सत्ता में आना है तो कम से कम मेहनत करनी होगी और उन, उनमें से ज़्यादा करीब 200 में से करीब 70-80 सीटों पर दावेदारी इतनी मजबूत रखनी होगी कि उस सीटों को कोई और पार्टी छेड़ ना पाए, उन सीटों को कोई और हमसे छीन ना पाए। देखते हैं पायलट का ये संदेश अगर आला कमान तक तो जाता है तो बेहतरीन बात है, नहीं जाता है तो इस बार कांग्रेस का क्या हश्र होगा। लेकिन आपको क्या लगता है कि अगर गहलोत के चेहरे पर चुनाव लड़ा तो क्या कांग्रेस में सर, कांग्रेस सरकार बना पाएगी rajasthan में? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।